नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ sabudana papad की रेसिपी। आप यहाँ पे देख सकते हैं papad हमारा फ्राई करने के बाद डबल हो चुका है। इस papad में हम तिल का यूज़ करने वाले हैं, इसलिए हमारे papad बहुत ही टेस्टी बन के रेडी हो जाते हैं। वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए। चलिए शुरू करते हैं sabudana papad की रेसिपी। यहाँ पर मैंने एक कप साबूदाना लिए हैं, आप देख सकते हैं ये मीडियम साइज़ का साबूदाना है। आपके पास जो भी साबूदाना है वो आप ले सकते हैं। मेरा ये कप 250 ml का है। अगर आपके पास ऐसा कप नहीं है तो आप किसी ग्लास या फिर कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और उसी से सारी चीज़ें ले सकते हैं। एक बड़े से बर्तन में हम साबूदाने को निकालेंगे। अभी हम साबूदाने में थोड़ा सा पानी डालेंगे और साबूदाने को अच्छी तरीके से दो से तीन बार धोएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं पानी कैसे वाइट हो गया है हमारा। इस साबूदाने का बहुत ही स्टार्च निकलता है। अभी हम इसको निकालेंगे पानी को और फिर से एक बार पानी डालेंगे साबूदाने को। उसी तरह से अच्छी तरीके से मसल मसल के धोएंगे और फिर से एक बार पानी को निकालेंगे। देखिए पानी को मैंने निकाल दिया है साबूदाने से। अभी हम क्या करेंगे ना, हम जिस कप से साबूदाना लिए थे उसी कप से हम पानी डालेंगे एक कप। अभी हम इसको एक प्लेट से ढक के रख देंगे पूरी रात के लिए, या फिर आप चार से पाँच घंटे भी रख सकते हैं। जब तक कि हमारा साबूदाना फूल के डबल ना हो जाए तब तक हम रखेंगे साबूदाने को। और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा साबूदाना फूल के डबल हो चुका है। इसको मैंने पूरी रात रख दिया था भीगने के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं साबूदाना कैसे हाथ से मैश हो रहा है, मतलब हमारा साबूदाना बहुत ही अच्छी तरीके से भीग चुका है। अभी हम इसको साइड में रखेंगे और एक बड़ा सा पतीला ले लेंगे जिसमें हम साबूदाने का बैटर बनाएंगे वो ले लेंगे। यहाँ पर हम मोटे तले का पतीला यूज़ करेंगे और जिस कप से हमने साबूदाना लिया था उसी कप से हम पानी ले लेंगे सात कप। आप इस तरीके से papad बना के देखिए, आपके papad कभी भी फटेंगे नहीं। और इसको हम साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं एयरटाइट कंटेनर में। आप देख सकते हैं यहाँ पे सात कप मैंने पानी डाल दिया है पतीले में। अभी हम इसको गैस पे रखेंगे। गैस को अभी हम ऑन करेंगे और गैस की आंच को फुल करेंगे ताकि हमारे पानी में जल्दी से एक उबाल आ जाए। ऊपर से इस तरीके से एक प्लेट रखेंगे ताकि हमारे पानी में बहुत ही जल्दी उबाल आ जाएगा। और आप यहाँ पे देख सकते हैं पानी में उबाल आ चुका है। अभी हम इस गर्म पानी में भीगा हुआ साबूदाना डाल देंगे। साबूदाना डालने के बाद हम गैस की आंच को मीडियम और हाई के बीच में रखेंगे। आपको लग रहा होगा इसमें पानी बहुत ही ज़्यादा हो गया है और साबूदाना बहुत ही कम हो गया है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये परफेक्ट मेजरमेंट है। जिस कप से हम साबूदाना लेते हैं एक कप, उसी कप से हम सात गुना पानी लेते हैं। इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे हर दो मिनट या फिर तीन मिनट के बाद। ऐसा करने से हमारा साबूदाना नीचे से लगेगा नहीं।
फ्रेंड्स, घर पर साबूदाने के पापड़ बहुत ही अच्छे बनते हैं, तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपके पापड़ बहुत ही अच्छे बनेंगे। बस फ्रेंड, इसको पकने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं बैटर हमारा पहले से बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है और साबूदाना भी हमारा पक चुका है। अभी चम्मच को हम अच्छी तरीके से चलाएंगे नीचे से, ताकि हमारा साबूदाना नीचे लग ना जाए। अभी हम गैस की आंच को स्लो करेंगे और स्लो आंच पे और पाँच मिनट तक पकाएंगे हम। इसको पकाने के लिए मुझे 25 मिनट का टाइम लगा है। देखिए पाँच मिनट कंप्लीट हो चुका है। अभी हम गैस की आंच को बंद करेंगे और पतीले को नीचे उतार लेते हैं। अभी हम साबूदाने के बैटर को ठंडा करेंगे और ठंडा होने के बाद मिक्सर जार में डाल के पीस लेंगे। ये अभी भी हल्का गुनगुना है, ऐसे ही हम अभी पीस लेंगे। देखिए मैंने इस तरीके से पीस लिया है। साबूदाने का बैटर हमारा अभी रेडी हो चुका है। एक बर्तन में निकालेंगे साबूदाने के बैटर को। अभी हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच नमक डालेंगे और साथ ही में डालेंगे तीन बड़े चम्मच सफ़ेद तिल। नमक थोड़ा कम ही डालने से अच्छा रहता है पापड़ में, क्योंकि पापड़ सूखने के बाद नमक की मात्रा ज़्यादा लगती है। अभी हम डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च। इसको मैंने घर में ही कूट के डाला है। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स है तो आप वो भी डाल सकते हैं। साथ ही में डालेंगे एक चम्मच जीरा। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और पापड़ बनाना चालू करेंगे। पापड़ बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक प्लास्टिक सीट ली है। प्लास्टिक सीट के ऊपर हमको तेल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि ये प्लास्टिक बहुत ही चिकना रहता है, इसलिए हमारे पापड़ बहुत ही अच्छे तरीके से निकल आते हैं। अभी हम इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा बैटर डालेंगे पापड़ का और चम्मच की मदद से थोड़ा सा फैलाएंगे पापड़ को। मैं इसको धूप में सुखा रही हूँ। अभी इस समय पे बहुत ही ज़्यादा धूप आ रही है, इसलिए हमारे पापड़ दो दिन में सूख के रेडी हो जाते हैं। अगर आपके इधर धूप नहीं आती है तो आप इसको फैन के नीचे भी सुखा सकते हैं। आप जो भी चीज़ उपवास में नहीं खाते हैं वो आप स्किप कर सकते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सारे पापड़ को डाल दिया है। अभी हम इसको दो दिन तक धूप में सूखने देंगे। सूखने के बाद दिखाती हूँ मैं आपको। और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पापड़ सूख के रेडी हो चुके हैं। पापड़ हमारे कहीं से भी फटे नहीं हैं और हमारे पापड़ बहुत ही अच्छे तरीके से बन के रेडी हो चुके हैं। अभी मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ पापड़। यहाँ पर मैंने तेल रखा है गर्म होने के लिए और तेल हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म होना चाहिए। इस तरह से एक पापड़ डालेंगे और देखिए पापड़ हमारा फूल के डबल हो चुका है, आप देख सकते हैं।
इसी तरह से और एक papad फ्राई करके दिखा रही हूँ मैं आपको। उम्मीद करती हूँ आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब के आगे जो बेल बटन आता है उसको भी क्लिक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।